हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर SUMAN GUPTA, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ, और आज हम बात करने जा रहे हैं piles या Haemorrhoids के बारे में, साथ में फिस्टुला एंड fissure के बारे में। ये एक ऐसी समस्या है जो किसी भी उम्र के लोग हों, चाहे वो प्रेग्नेंट लेडी हो या डिलीवरी के पश्चात हो या बच्चे हों या बड़े हों बूढ़े हों, उन सब में जो piles की समस्या है वो बढ़ती चली जा रही है, क्योंकि कब्ज की समस्या बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है। दोस्तों, piles क्या होता है? जब हमारे एनल रीजन में, rectum रीजन में बहुत ज़्यादा प्रेशर लगता है तो उसकी वजह से जो वहाँ पर ब्लड वेसल्स होती हैं वह फूल जाती हैं प्रेशर की वजह से, और वो Haemorrhoids बन जाते हैं। और कई बार वो Haemorrhoids रेक्टल और एनल के एरिया के अंदर रहते हैं और कई बार वो एनल रीजन से बाहर भी निकलने लग जाते हैं टैक्स के रूप में। कई बार piles पेनलेस होते हैं, लेकिन कई बार piles और fissure में पेन हो सकता है और उसके बाद उनमें ब्लीडिंग हो जाती है। और कई बार इतनी ब्लीडिंग हो जाती है कब्ज के साथ कि लेटरिन जाते वक्त बहुत सारा ब्लड जो है एनल कैनाल के रास्ते से निकलता है और पेशेंट का हीमोग्लोबिन भी दो से तीन ग्राम तक गिर जाता है और उन्हें ब्लड भी चढ़ाना पड़ता है। कई बार बहुत ज़्यादा कब्ज की वजह से एनल एरिया की जो म्यूकोजा होती है उसमें टीयर्स हो जाते हैं और टीयर होने की वजह से anal fissure बन जाते हैं, जिसमें हमें बहुत ज़्यादा जलन होती है और परेशानी होती है। कई बार एनल रीजन की जो स्किन होती है वहाँ पर जो ग्लैंड होती हैं उसमें abcess बन जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है और abcess बनने की वजह से वो अपने एनल रीजन के आसपास के एरिया में अपना उनका जो है साइनस बन जाते हैं और उनसे डिस्चार्ज होने लगता है। तो ये समस्या किसी भी उम्र के पर्सन में हो सकती है और बहुत ज़्यादा पेनफुल होती है। अगर कब्ज का ध्यान ना रखा जाए और इसका समय पे इलाज न किया जाए तो यह समस्या बड़ी हो जाती है और बहुत कष्ट देती है। तो आइए कुछ बातों का ध्यान रखकर हम कब्ज से और piles की परेशानी से बच सकते हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो हमें ऐसा भोजन करना चाहिए जिससे कि हमें कब्ज ना हो। रिफाइंड फूड, मैदा को बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। तीन से पाँच लीटर पानी पीना चाहिए और रोज़ाना वॉक ज़रूर करनी चाहिए। अगर आप करीब 45 मिनट सुबह शाम वॉक करेंगे तो आपकी जो आंतों की जो इंटेस्टाइन की पेरिस्टालसिस है, जो आंतों की चाल होती है, वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी और आपको कब्ज की समस्या भी में बहुत आराम मिलेगा। अपने एब्डोमेन में बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना चाहिए, लेटरिन की सीट पर ज़्यादा लंबे समय तक नहीं बैठना चाहिए। और अगर आपको कब्ज की शिकायत अगर अपने खान पान ठीक करने से, चलने फिरने से, व्यायाम करने से ठीक नहीं हो पा रही है तो कुछ दवाइयों का सेवन करना चाहिए जिससे कि आपका जो स्टूल है, जो कब्ज की शिकायत है वो दूर हो जाए। इसमें आप इसबगोल की भूसी ले सकते हैं, क्रीमाफिन का सिरप ले सकते हैं और भी मोविकॉल और ड्यूफालैक सिरप, बहुत सारे नाम से सिरप आते हैं जिनको आप रात को सेवन कर सकते हैं, जिससे कि आपको लूज स्टूल हो और कब्ज की शिकायत दूर हो जाए। जैसे ही आप कब्ज की शिकायत दूर करेंगे तो आपके जो एनल रीजन में, rectum रीजन में जो प्रेशर पड़ रहा था वो धीरे धीरे कम होने लगेगा। तो आपका जो फिशर है, फिस्टुला की शिकायत है, Haemorrhoids की शिकायत है, वो धीरे धीरे कम होने लगेगी। अगर आपको ओबेसिटी है, आपका वजन ज़्यादा है तो आपको वजन कम करना है। तीसरी बात, अगर प्रेगनेंसी है या डिलीवरी के बाद ये हो गया है तो आप अपना ध्यान रखें, खाने पीने का ध्यान रखें, एक्सरसाइज करें, व्यायाम करें और वज़न को कम करें तो आपकी ये शिकायत दूर हो जाएगी। अगर शिकायत थोड़ी सी ज़्यादा है तो डॉक्टर को दिखाकर एंटीबायोटिक लें और जो भी ज़रूरी दवाइयों का उचित समय तक सेवन करें, आपकी ये शिकायत ये दवाइयों के द्वारा ठीक हो सकती है। लेकिन अगर कंडीशन कुछ समय से ज़्यादा बढ़ जाती है तो आपको उसकी सर्जरी भी करानी पड़ती है। Haemorrhoids की सर्जरी में स्टेपलर लगाए जाते हैं या स्क्लीरोथेरेपी की जाती है, कई बार कोएगुलेशन करते हैं, सर्जिकल मेथड अपनाते हैं और बहुत सारे मेथड्स अवेलेबल हैं जिससे piles को ठीक किया जा सकता है। फिशर्स को ठीक करने के लिए एंटीबायोटिक देते हैं और abcess को ठीक करने के लिए भी एंटीबायोटिक देते हैं और कई बार इनको ठीक करने के लिए दवाइयों की भी दवाइयों के अलावा सर्जरी की भी ज़रूरत पड़ सकती है। अतः दोस्तों, हमेशा अगर आपको कब्ज हो रही है तो उसको लंबे समय तक ना खींचें और अपना नीचे के रास्ता जो पेरिनियल रीजन होता है जिसमें वजाइना, एनल कैनाल और यूरिनरी एरिया होता है, उस जगह पे बहुत ज़्यादा प्रेशर ना लगाएं, भारी वजन ना उठाएं और मोटापे से बचें और कब्ज की शिकायत ना होने दें, तभी आप piles से बच सकते हैं। Thank you.